नमस्कार, मैं हूं आशीष और आप देख रहे हैं Ashish Commerce classes. मेरे प्रिय साथियों, हम लोग अपने वीडियोस में बात कर रहे थे इनकम टैक्स की और इनकम टैक्स में हम लोग चर्चा कर रहे थे इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी की। आज के वीडियो में हम लोग समझेंगे और जानेंगे कि मकान का नगरपालिका मूल्यांकन क्या होता है, यानी municipal valuation of the house, और जानेंगे इसके साथ में कि संयुक्त किराया किसे कहते हैं, यानी व्हाट इज Composite Rent. तो ये छोटे-छोटे दो टॉपिक हैं, इसको हम लोग इस वीडियो में समझेंगे और जानेंगे। सबसे पहले जानते हैं कि मकान का नगरपालिका मूल्यांकन क्या होता है। प्रत्येक नगर की स्थानीय सत्ता जैसे नगरपालिका, नगर महापालिका या नगर निगम द्वारा मकान संपत्तियों का वार्षिक मूल्यांकन किया जाता है, जिसे नगरपालिका मूल्यांकन कहते हैं। कहने का मतलब है कि जो भी देश की स्थानीय सत्ता है, किसी भी नगर की स्थानीय सत्ता है हमारे भारत देश में, जैसे नगरपालिका जिसको हम लोग कहते हैं, नगर महापालिका कहते हैं या फिर नगर निगम कहते हैं, तो उसके द्वारा जो भी देश में, जो भी नगरों में, जो भी लोगों के पास मकान हैं, उस मकान का क्या किया जाता है, वर्ष में एक बार मूल्यांकन किया जाता है कि उस मकान की वैल्यू कितनी है, कितने रुपए में वह मकान बिक सकती है या फिर मार्केट में क्या दाम लग रहा है। उसी को कहा जाता है नगरपालिका मूल्यांकन, यानी नगरपालिका के द्वारा मकान संपत्तियों का मूल्यांकन करना, शॉर्ट में समझ सकते हैं कि नगरपालिका मूल्यांकन कहा जाता है। नगरपालिका या स्थानीय प्राधिकरण संपत्ति के आकार, स्थिति, निर्माण, घेरी हुई जगह यानी कवर्ड एरिया और संपत्ति के स्थान आदि के आधार पर संपत्ति का मूल्यांकन निर्धारित करती है। यानी जब कभी भी नगरपालिका यानी स्थानीय सत्ता जिसको कहा जाता है, जो स्थानीय प्राधिकरण है, जब कभी भी किसी भी संपत्ति का मूल्यांकन करती है तो वह ध्यान में रखती है क्या आकार, संपत्ति का आकार क्या है, यानी घर कितना बड़ा है, स्थिति कैसी है, मकान अच्छा है, नया है, पुराना है, टूटा हुआ है, कैसा है, निर्माण कितना हुआ है, आधा निर्मित है, आधा बना हुआ है, पूरा बना हुआ है, घेरी हुई जगह क्या है यानी कवर्ड एरिया क्या है, तो इसी के आधार पर क्या होता है और संपत्ति का स्थान क्या है, तो इसी के आधार पर मकान के मूल्य का निर्धारण होता है। नगरपालिका या स्थानीय सत्ता द्वारा इस मूल्यांकन के आधार पर गृह कर यानी हाउस टैक्स, जल कर यानी वाटर टैक्स, सफाई कर यानी सेवरेज टैक्स आदि वसूल किया जाता है। इस बात को आप लोग समझेंगे। तो हम लोगों ने अभी समझा कि मकान का नगरपालिका मूल्यांकन क्या होता है। अब हम जानते हैं और समझते हैं कि संयुक्त किराया किसे कहते हैं। मकान मालिक के द्वारा कभी-कभी मकान को किराए पर उठाते समय किराएदार को कुछ सुविधाएं दी जाती हैं, जैसे सीढ़ियों पर प्रकाश की व्यवस्था, वाहन पार्क करने, पानी चढ़ाने का पंप, लिफ्ट, गैस, बिजली, देखरेख, वातानुकूल, मालिक की सुविधा आदि। मकान का स्वामी किराएदार से केवल मकान संपत्ति के प्रयोग के बदले में ही किराया नहीं लेता, बल्कि उस मकान के साथ दी गई इन सुविधाओं के उपयोग के लिए भी किराया लेता है। इसलिए किराए के रूप में प्राप्त कुल राशि को संयुक्त किराया कहते हैं। यहाँ पे आप लोग इन शॉर्ट में समझ लेंगे कि अगर कोई भी मकान मालिक है, मकान के साथ साथ और भी तमाम तरह की सुविधाएं देता है जो मैंने आपको यहाँ बताया हुआ है, तो उन सारी की सारी सुविधाओं का भी मकान के साथ साथ किराया लेता है, तो उसको हम लोग कहते हैं Composite Rent यानी संयुक्त किराया। आगे कहा गया है कि यदि भवन या मकान संपत्ति के साथ मशीनरी, फर्नीचर या प्लांट भी लगा हुआ है तो भवन के साथ इनका भी किराया लिया जाता है, इसे भी संयुक्त किराया कहते हैं। संयुक्त किराए की संपूर्ण राशि में से दी गई सुविधाओं का मूल्य यदि अलग किया जा सकता है तो मकान संपत्ति के उपयोग से संबंधित किराया मकान संपत्ति से आय के शीर्षक में कर योग्य होगा। कहने का मतलब है कि जो भी संयुक्त किराया है उस संयुक्त किराए में से जो भी सुविधाएं दी गई हैं उसको अगर हम लोग अलग कर देंगे तो हमें वह राशि मिल जाएगी, वह अमाउंट मिल जाएगा जो क्या होगा, इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी होगा, यानी मकान संपत्ति से आय होगा। सुविधाओं के उपयोग हेतु वसूल किया गया किराया मकान के स्वामी के लिए अन्य साधनों से आय शीर्षक में कर योग्य होगा। यानी कहा गया है कि क्या होगा कि जब कभी भी जो भी सुविधाएं दी गई हैं उन सारी की सारी सुविधाओं को अलग किया जाएगा तो जो भी सुविधाओं के शुल्क हैं उनको हम लोग क्या करेंगे, इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस में डाल देंगे। भवन के साथ संलग्न मशीन, फर्नीचर आदि सुविधाओं को अलग करना संभव नहीं है तो संपूर्ण किराए की राशि यानी भवन एवं संलग्न संपत्तियों का कुल किराया या तो व्यवसाय एवं पेशे से लाभ शीर्षक के तहत यानी अनुसार या अन्य साधनों से आय शीर्षक में कर योग्य होगी। इस बात को आप लोग समझेंगे।
मेरे प्रिय साथियों, हम लोगों ने इस वीडियो में समझा कि मकान का नगरपालिका मूल्यांकन क्या होता है और संयुक्त किराया किसे कहते हैं। यदि आपके पास और कोई भी प्रश्न है इनकम टैक्स से जुड़े हुए तो उन सारे के सारे प्रश्नों को हमें जरूर बताएं। हम आपके सभी प्रश्नों का उत्तर जरूर देंगे। हम फिर से मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।